तो चलिए बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रह सकता है। आपको परिवार से जुड़ी कोई अच्छी खबर मिल सकती है। इस राशि के जो लोग मॉडलिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें आज कोई बड़ी सफलता हासिल हो सकती है। धन से जुड़ी चिंताएं आज दूर हो सकती हैं। मन की बात दूसरों से कहने पर आपको अच्छा महसूस होगा, तो अपने दिल की बात दिल में न रखते हुए दूसरों से बात करें और अपने मन की चाहत को एक्सप्रेस कर दें। बस एक छोटा सा ज़रूर काम करें, वो ये कि भगवान बजरंगी को, बजरंग बली को लड्डू चढ़ाइए। इससे क्या होगा, आपके सभी काम संपूर्ण होंगे, आपके जीवन में सुख सौभाग्य रहेगा और सौभाग्य के कारण आपके जीवन में हर वो प्रॉब्लम दूर होगी जिससे आप कभी रूबरू हुए थे। आपको लंबे समय से ये महसूस हो रहा है कि आप थके हुए हैं और तनावग्रस्त हैं, तो आज आपको थकान से और तनाव से आराम मिल सकता है, लेकिन बशर्ते आप अपने लिए थोड़ा समय निकालें, आराम के लिए थोड़ा समय निकालें, सुकून के कुछ पल आप अपने आप को दें। इन परेशानियों से स्थायी निजात पाने के लिए अपनी जीवन शैली, अपनी लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव लाएं और लाइफस्टाइल में बदलाव लाने का ये सही समय भी है। खर्च करते वक्त खुद आगे बढ़ने से आप बचें, अन्यथा आप खाली जेब लेकर घर लौट सकते हैं। इसलिए दोस्तों के साथ में, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के साथ में जब कभी भी आप बाहर जा रहे हों तो अपने आप को स्टेप बैक ज़रूर रखें। विवाद, मतभेद और दूसरों की आप में कमियां निकालने की आदत को नज़रअंदाज करें, ज़्यादा बोलने से बचें, क्योंकि आप कुछ ऐसी आदतें रखते हैं कि आप टॉन्ट वाली कंडीशन कर देते हैं, इसलिए ऐसी आदतों से बाज आएं। आज प्यार की मदहोशी में हकीकत और फसाना मिलकर एक होते हुए आपको मालूम हो सकता है। इससे आप महसूस करेंगे ज़रूर। दफ्तर में आपके दुश्मन भी आज आपके दोस्त बन जाएंगे। उसका एक बहुत बड़ा कारण है, चंद्रमा का बल बहुत अच्छा है, नक्षत्र बहुत अच्छा है। आपके सिर्फ एक छोटे से अच्छे काम की बदौलत आपके शत्रु भी आपके दोस्त बन जाएंगे। कुछ लोगों के लिए आकस्मिक यात्रा भागदौड़ भरी तनावपूर्ण रह सकती है, इसलिए अपने आप को तैयार रखें, कोई यात्रा आपका इंतजार कर रही है और ऐसी यात्रा के लिए अपने आप को थोड़ा तैयार करें। तो चलिए बात कर लेते हैं आज आपके शुभाशुभ की। तो आज के लिए आपका शुभ अंक रहेगा पांच, शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ दिशा रहेगी पूर्व, शुभ समय रहेगा सुबह साढ़े सात बजे से लेकर सुबह नौ बजे तक का। और उपाय के तौर पर पूजा घर में बैठकर शिव चालीसा का पाठ करें।